हेलो नमस्कार दोस्तों, आज जो एक नई वीडियो लेकर आए इन्फॉर्मेशन वाली कि जो बच्चे अपने candidate आईटीआई करते हैं उनको अप्रेंटिसशिप करनी होती है, वो ज़रूरी होती है। तो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग ऑफ lineman जो है वो हम करेंगे। इसमें देखो एक आई है Punjab state power corporation limited की तरफ से अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग ऑफ lineman. तो हम इसको देखते हैं कि क्या कितनी सीटें हैं, क्या चीज़ है, तो ये देखते हैं दोस्तों। ये देखो ये नोटिस है power corporation limited apprenticeship of lineman, ठीक है। तो ये power state power corporation limited ने कर रखी है। इसका lineman की है सीट जो रहेंगी इसमें सीट है वो 600 है, 600 सीटें हैं। अब 600 सीटें अगर देखें और स्टाइफंड मिलेगा इसमें as per apprenticeship act 1961। Seat में इंक्रीज और डिक्रीज हो सकती हैं। अभी इसके अंदर जो सीट रहने वाली हैं वो हैं तीन सौ छः सौ सीट है। जनरल की जो रहेंगी वो तीन सौ छियासठ सीट है, एस सी की एक सौ पचास है, बी सी की साठ है और जो डिसेबल्ड हैं उनकी चौबीस है, ठीक है। अभी इन्होंने मांग के रखी है क्वालिफिकेशन दोस्तों, इन्होंने मांग रखी है candidate shall be ITI in wireman और electrician ट्रेड, ठीक है। और एनसीवीटी या एससीवीटी होनी चाहिए। देखो वो तो सभी की होती है एनसीवीटी एससीवीटी। एज लिमिट आपको पता ही है नाइनटीन सिक्सटी वन के अकॉर्डिंग। पीरियड ऑफ जो ट्रेनिंग रहेगा ना प्यारे बच्चों, वो रहेगा आपका वन ईयर, एक साल की भाई आपकी अप्रेंटिसशिप होती है। रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट जो होती है इनकी अब मैंने बता दी आपकी सीट कितनी है कितनी नहीं। अभी इसके अंदर और क्या दे रखा है इन्होंने, जो ये कहते हैं कि भाई जो अपने पंजाब का जो बच्चा होगा ना उसको पहले लेंगे। अभी लिख रखा है domicile preference will be given to Punjab resident domicile candidate, ठीक है। उसके बाद अदर स्टेट का है। अभी सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, मेरिट बेस होगा भाई, ठीक है। आईटीआई वायरमैन और electrician ट्रेड चाहिएगी। अच्छा, अगर आप ये फॉर्म भरना चाहते हो तो इसके लिए आपको पोर्टल पे जाना होगा, ठीक है। भाई पोर्टल पे ऊपर how to apply, ये देखो भाई प्यारे बच्चों how to apply. अब how to apply में देखेंगे candidate are required only English only. अब ये फॉर्म जो आपको भरना है ये इंग्लिश में ऑनलाइन भरा जाएगा इस साइट पर जाके, ठीक है। अब ये कुछ लिख के नहीं भरना, आपकी जो पर्सनल ईमेल आईडी होनी चाहिए ताकि वो आपको ट्रेनिंग के दौरान एक्टिव रहेगी। और मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए, आधार कार्ड, आईटीआई सर्टिफिकेट, ये आप देख लेना। तो अगर कोई भी candidate है ना, अगर आप भाई अप्रेंटिसशिप करना चाहते हो lineman के लिए पोस्ट के लिए, देखो आईटीआई के लिए अप्रेंटिसशिप होनी बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ आप अप्लाई कर सकते हो। देखो 600 पोस्टें हैं, बहुत अच्छा मौका है पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड पंजाब का। तो आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद भाई।